क्या आपकी भी मोबाइल की स्क्रीन पे बार बार ऐड आ रहा है? क्या आप जानना चाहते हैं कि आपके मोबाइल की स्क्रीन पे बार बार ऐड आ रहा है और इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं और ये आपके मोबाइल में कैसे हुए, इन्हें आप कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने मोबाइल के ही अंदर? तो बेसिकली आप इस video को ध्यान से देखते रहिए। सो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो, यहाँ देखिए बेसिकली अपने मोबाइल पर हैं और जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा मोबाइल है इसे हम जैसे ओपन करते हैं अपने मोबाइल का इंटरनेट या फिर इनेबल करते हैं तो हमारे मोबाइल के होम स्क्रीन पे ही ऐड आने लगते हैं। यहाँ पर आपको सब ऐड ही ऐड आएंगे, आप चला ही नहीं पाएंगे मोबाइल, इतने सारे आपके मोबाइल पे ऐड आने लगते हैं। ये होता बेसिकली ऐसे है कि जब आप कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं अपने मोबाइल के अंदर तभी ऐसा होता है। जैसे कि अपने प्ले स्टोर से कोई भी ऐप को डाउनलोड करेंगे तब आपके साथ ऐसा नहीं होगा। आप क्रोम ब्राउजर से जाके कुछ भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं या कहीं किसी वेबसाइट पर फालतू चले जाते हैं, कुछ भी करते रहते हैं, तो आपके मोबाइल में ये सब सेटिंग अपने आप वो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में इंस्टॉल हो जाते हैं जो आपको यहाँ पर होम स्क्रीन पर दिखाई नहीं देंगे। जैसे हम यहाँ पर प्ले करके सारे एप्लीकेशन तो देख सकते हैं, लेकिन वो एप्लीकेशन आपको यहाँ कहीं भी दिखाई नहीं देंगे, कहाँ से इंस्टॉल हुए, कहाँ पर हैं। वो आपके बैकग्राउंड में ऐड पर ऐड, ऐड पर ऐड आपको देते रहेंगे और आप काफ़ी परेशान हो जाएंगे। इसके लिए देखिए बेसिकली आपको क्या करना है, इसके लिए आपको अपने मोबाइल में आना है और अपने मोबाइल के सेटिंग पर क्लिक करना है। फिर इसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे या फिर आप यहाँ से डायरेक्ट सर्च करते हैं, ऐप लिस्ट सर्च कर दीजिएगा तो आपके सामने आ जाएगी, वरना नीचे आएंगे स्क्रॉल करते हुए तो यही देखिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप मैनेजमेंट का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर देखिए ऐप लिस्ट पर आप क्लिक करेंगे और ऐप लिस्ट पर क्लिक करने के बाद देखिए हमारे मोबाइल में छिहत्तर यहाँ पर एप्लीकेशन है और यहाँ पर आने के बाद आप सारे एक एक एप्लीकेशन को चेक कर लीजिएगा। कोई ऐसा एप्लीकेशन आपके मोबाइल में नहीं होना चाहिए जो आपके होम स्क्रीन पर नहीं दिख रहा हो और यहाँ पर दिख रहा हो, वही आपके मोबाइल में ऐड प्ले कर रहा है बार बार और वही आपके मोबाइल को हैक या लैग कर रहा है, चलने नहीं दे रहा है सही से। तो अभी क्या करना है, जितने भी एप्लीकेशन है सभी को चेक करना है। एंड्रॉइड जैसे लिखा है यहाँ पर क्लिक करेंगे और जिस पर ये डिसेबल लिखा होगा वो एप्लीकेशन आपके मोबाइल के साथ आता है, तो वो आपके मोबाइल से नहीं हटेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ब्राउजर है, ये अपने मोबाइल के साथ ही आएगा तो ये नहीं हटेगा। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन नहीं आएगा, डिसेबल करने का ऑप्शन आएगा। और जिन भी एप्लीकेशन के सामने आपको इस तरीके से इंस्टॉल अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन आता है, इस तरीके से क्लिक करने के बाद अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन आता है, आप उसे यूज़ नहीं करते हैं कभी भी तो उसको अनइंस्टॉल कर देना है। इस तरीके से सारी एप्लीकेशन को आप यहाँ पर चेक कर लेंगे जितने भी एप्लीकेशन है और जो भी आप यूज़ नहीं करते हैं उन सभी एप्लीकेशन को यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। सारे एप्लीकेशन को चेक करने के बाद आप उन सभी एप्लीकेशन को फालतू वाले को डिलीट कर देंगे। सो आपके मोबाइल पर जो होम स्क्रीन पर ऐड आ रहे थे बार बार वो नहीं आएंगे, प्ले आना बंद हो जाएंगे। और फिर अपने मोबाइल को एक बार डाटा बंद करके आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करके फिर से ओपन कर लीजिएगा, आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। मैंने इस video में आपको पूरी अच्छे तरीके से समझाया कि आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पर बार बार ऐड प्ले हो रहे हैं उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। और ये आप करके देखिए, आपके मोबाइल की सौ परसेंट गारंटी है कि सही हो जाएंगे। और जब सही हो जाए तो हमारे comment सेक्शन में आके comment में हमारे comment करना कि हाँ सही हो गए, और comment ज़रूर करना आके, अगर नहीं हुए तभी comment करना, हुए तभी comment करना। सो I hope इसी तरीके से आप भी अपने इस मोबाइल की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। I hope आपको ये video पसंद आया होगा। आपको ये video पसंद आया तो आप हमारे इस video को लाइक कीजिए। आपको video कैसा लगा हमारे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आपका यहाँ तक video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।